बच्चों, आज हम आपका हिंदी व्याकरण में पार्ट दो पढ़ेंगे। मैंने पिछले अध्याय में आपको पढ़ाया था, है ना, भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक और लिखित, है ना। तो भाषा का जब उच्चारण करते हैं तो उच्चारण करते समय हमारे मुख से क्या कुछ ध्वनियाँ निकलती है है ना। तो प्रत्येक ध्वनि को लिखित रूप में प्रकट करने के लिए हम क्या करते हैं, विशेष विशेष चिन्हों को निर्धारित करते हैं, विशेष चिन्ह निर्धारित किए गए हैं, है ना, लिखित रूप में प्रकट करने के लिए। ये विशेष चिन्ह ही आपके क्या कहलाते हैं, वर्ण कहलाते हैं। तो आपका आज पाठ क्या है, वर्ण विचार। वर्ण विचार, ठीक है। वर्ण विचार कहते हैं, जैसे आपको ध्वनि मैंने आपको बोला अ, आ, है ना, च, प, स, कुछ भी आप ले सकते हैं, है ना। तो अतः वर्ण की परिभाषा हम इस प्रकार से देंगे। क्या होगी आपकी वर्ण की परिभाषा? आपकी वर्ण की परिभाषा होगी, इसमें वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है, सॉरी दोबारा इकाई है, जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते, है ना, जिसके टुकड़े नहीं किए नहीं किए जा सकते, है ना, जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते ये क्या कहलाते हैं, वर्ण कहलाते हैं, वर्ण कहलाते हैं, ठीक है। ये आपकी वर्ण की परिभाषा हो गई, है ना। या और आपके जो वर्ण हो गए, इसमें मैंने कहा कि वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है, इसके टुकड़े नहीं किए जा सकते और, है ना, इन्हें वर्ण या अक्षर कहते हैं। आगे समझ में? तो आपका ये है, किसी भी भाषा को सीखने के लिए आपको उसके वर्णों के या अक्षरों का ज्ञान होना आवश्यक होता है, ठीक है। फिर आपका आता है वर्णमाला, है ना। आप बताओगे वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णमाला, है ना। चौथी है वर्णमाला, है ना। प्रत्येक जो वर्णों का जो व्यवस्थित रूप होता है, है ना, उसे क्या कहते हैं हम, वर्णमाला कहते हैं, ठीक है। वर्णों का, वर्णों के व्यवस्थित, वर्णों के व्यवस्थित रूप को, रूप को वर्णमाला कहते हैं, वर्णमाला कहते हैं, है ना। आपकी हिंदी के वर्णमाला कहते हैं। हिंदी में वर्णमाला कितनी होती है आपके, कितने होते हैं इसमें शब्द? फिफ्टी टू होते हैं, बावन होते हैं, <clears throat> ठीक है। तो आपकी प्रत्येक भाषा की अपनी वर्णमाला होती है, है ना। और हिंदी की जो वर्णमाला होती है उसमें दो प्रकार के आपके वर्ण होते हैं। एक होता है आपका, क्या होता है, एक है ना? तो मैंने आपको बताया दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है आपका स्वर, है ना? तो स्वर क्या होते हैं? स्वर वे वर्ण जिनके उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की सहायता की आवश्यकता नहीं होती। मतलब जब हम उनका उच्चारण करते हैं, इन्हें किसी और अन्य वर्ण की आवश्यकता नहीं होती है है ना? और ये स्वर कहलाते हैं। इनका जब उच्चारण करते हैं हम, इनका उच्चारण करते समय हमारे मुख से बिना किसी रुकावट के जब हवा है बाहर निकलती है है ना? वे स्वतंत्र ध्वनियाँ होती है और इनकी संख्या ग्यारह होती है, ठीक है? तो स्वर क्या होता है? स्वर कहते हैं जिनका उच्चारण करते समय, जिनका स्वर लिख देते हैं यहाँ पे, स्वर, जिनका उच्चारण करते समय, है ना, करते समय मुख से, सॉरी, करते समय हवा हवा मुख से मुख से बिना किसी रुकावट के, बिना किसी रुकावट के, बिना किसी रुकावट के बाहर निकलती है, बाहर निकलती है, बाहर निकलती है, ठीक है। तो ये आपके स्वर कहलाते हैं। इनकी संख्या कितनी होती है? मैंने आपको बताया था, इनकी संख्या होती है ग्यारह, है ना। इनकी और इनकी संख्या ग्यारह है और ये क्या है? स्वतंत्र ध्वनियाँ हैं, ठीक है। तो ये कौन कौन से होते हैं आपके? मैं इनको लिख देती हूँ। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, आई, ओ और आपका औ, ठीक है। ये कितने हैं आपके? ग्यारह होते हैं, ठीक है। आ, इसके बाद आपके इसमें होते हैं स्वर के भेद। स्वर के भेद है आपके, स्वर के तीन भेद होते हैं, मैं पूरा नहीं लिख रही हूँ। स्वर के स्वर के तीन भेद होते हैं, ठीक है, होते हैं आपके। तो पहला होता है आपका ह्रस्व स्वर, ठीक है, ये होता है। तो जिन स्वरों के उच्चारण में केवल एक मात्रा का समय लगता है या उच्चारण में बहुत कम समय लगता है, है ना, उन्हें क्या कहते हैं हम लोग? आपका ह्रस्व स्वर कहते हैं, ठीक है। तो जब इनका उच्चारण करते हैं, इनके उच्चारण में जिन जिन स्वरों के जिन स्वरों के जिन स्वरों के उच्चारण में उच्चारण में सबसे कम समय लगता है, सबसे कम समय लगता है, ठीक है। तो इन्हें क्या कहते हैं हम? इन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं, है ना। इन्हें मूल स्वर भी कहते हैं। इनकी संख्या चार है आपकी, है ना। आ, मैं केवल लिख देती हूँ उन्हें। अ, आपका छोटी, छोटा उ और आपका री हो गया, ठीक है। ये इनकी संख्या चार है। फिर आपका है ह्रस्व स्वर के दीर्घ स्वर, दीर्घ स्वर, दीर्घ स्वर में जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व से दुगना समय लगता है, है ना। तो जिन स्वरों के उच्चारण में, जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व से, है ना, ह्रस्व से दो गुना, मतलब से उनसे थोड़ा और ज़्यादा समय लगता है, है ना, दुगना समय लगता है, समय लगता है, उन्हें, उन्हें क्या कहते हैं हम? दीर्घ स्वर कहते हैं, दीर्घ स्वर कहते हैं, कहते हैं, ठीक है। तो ये आपकी इनकी संख्या सात होती है, है ना। तो कौन कौन से होते हैं? आ, ई, उ, ए, आई, ओ, औ, ठीक है। इनकी संख्या सात है, ठीक है। तो हो गई है आ, बड़ी, बड़ा उ, ए, आई, ओ, औ, इनकी संख्या सात है आपका। फिर आपका आता है इसमें प्लुत स्वर, प्लुत स्वर, ठीक है। अब इन स्वरों में, जिन स्वरों में क्या लगता है आपका ह्रस्व से तीन गुना, जिन स्वरों के उच्चारण में, उच्चारण में क्या लगता है, ह्रस्व से, से तीन गुना समय लगता है, मतलब इनमें और ज़्यादा उच्चारण में आपकी जो हवा मुँह से है, है ना, तिगुना समय लगता है, ठीक है। इन्हें प्लुत स्वर कहते हैं। जैसे आप बोलते हैं ना ओम हो गया आपका, है ना, या किसी को बुलाने के लिए कहते हैं अरे, कहते हैं ना अरे, लंबा खींचते हैं ना हम लोग इन शब्दों को, इनका क्या ह्रस्व स्वरों से तीन गुना इसमें समय लगता है, है ना। अब आपका इसके अलावा है आपके अनुस्वार, अनुस्वार, ठीक है। अनुस्वार क्या होता है आपका, आपने कभी ये देखा है अंक की बिंदी, है ना, अंक देखा है ना, ये आपका अनुस्वार है। तो इसमें क्या होता है, इस, इसके जो उच्चारण करते समय जब आप इसका उच्चारण करते हैं तो अभी हवा कहाँ से निकलती है, नाक से बाहर निकलती है, है ना। तो इनका लिख देती हूँ मैं, इनका उच्चारण करते समय, करते समय, ठीक है, तो क्या होता है, आपकी हवा है, हवा कहाँ से निकलती है, नाक से, नाक से बाहर निकलती है, बाहर निकलती है, ठीक है। तो ये आपका किसमें आता है, अनुस्वार में आता है। जैसे कि आपने बोला हंस, कंघा, पंखा, तो आप बोलते हो तो नाक में खुजली सी महसूस होती है, रंग, पंचम, है ना, तो ये होता है। तो इसमें क्या होती है, जब आपकी हवा क्या होती है, नाक से निकलती है, ठीक है। फिर आपका अनुनासिक में आता है, अनु अनुनासिक, है ना। अनुनासिक में क्या होता है, जब इसका हम उच्चारण करते हैं इन स्वर का, अनुनासिक क्या होता है आपका, चंद्रबिंदी वाला, ठीक है। तो जब इनका उच्चारण करते हैं तो इसका हवा जो है आपकी नाक और मुख में समान दबाव के साथ बाहर निकलती है, मतलब नाक से भी और मुँह से समान दबाव से आता है। तो इनका उच्चारण करते समय लिख देती हूँ, इनका उच्चारण करते समय हवा आपकी नाक और मुख मुख से समान दबाव के साथ, दबाव के साथ बाहर निकलती है, बाहर निकलती है, ठीक है, बाहर निकलती है, है ना। तो इसमें आपकी क्या होती है, जब हवा आती है नाक मुंह से बाहर समान रूप से आती है ये बाहर, है ना। तो जैसे आप बोलेंगे आँख, मुंह, पाँच, है ना, तो ये जो है इस तरह के मांग, टांग, तो ये क्या आती है, मुंह और नाक से दोनों से हवा बाहर आती है। फिर आता है आपका इसमें विसर्ग, क्या आता है आपका विसर्ग, है ना। विसर्ग का चिन्ह कैसा होता है, ये बिंदी। आपने अब कहाँ देखी है ये बिंदियाँ, अब आप संस्कृत पढ़ते हो तो संस्कृत में इसका बहुत ज़्यादा प्रयोग होता है, है ना। और इनका उच्चारण किसकी भांति होती है, ह की तरह होता है, ठीक है। इनका उच्चारण ह की भांति होता है। और विसर्ग का प्रयोग प्रत्येक जितने भी तत्सम शब्द हो, संस्कृत से आए हुए शब्द होते हैं उनमें किया जाता है, है ना। तो मैं इसका पूरा डिटेल में नहीं लिख रही हूँ, केवल आपको बता रही हूँ उसमें। जैसे कि प्रातः, है ना, आपका हो गया अतः, लिखते हैं ना हम लोग इस तरह से, और ह साउंड कर रहा है प्रातः, अतः, है ना। आ, जैसे कि आपका लिखो अंततः, है ना, अंततः, ठीक है, इस तरह से, है ना, आदि शब्दों के साथ इनका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। विसर्ग के बाद हो गया आपकी आगत ध्वनियाँ।
आपकी जो आगत ध्वनियाँ होती हैं, आगत ध्वनियाँ, ठीक है, इनका भी मैं केवल पढ़ा रही हूँ आपको, डिटेल में नहीं लिख रही हूँ इसे। हिंदी भाषा में जो अनेक विदेशी शब्दों का हम लोग प्रयोग करते हैं, है ना, इन शब्दों का उच्चारण इनके मूल रूप में हो, इसके लिए कुछ ध्वनियों को हिंदी भाषा में विकसित किया गया है, है ना। इसका प्रयोग आगत ध्वनियों में होता है, जैसे कि आपका होता है निम्न बिंदु, निम्न सॉरी निम्न आपका आएगा बिंदु, ठीक है, निम्न बिंदु में आपका इसमें क्या होता है, केवल एक डॉट आती है ऐसे करके, है ना। ऐसे शब्दों का जब प्रयोग करते हैं हम लोग, जैसे कि आप कोई एक शब्द लो, फारसी, फा, फा, सी, है ना, फारसी ऐसे लिखते हैं ना। आ, फारसी के अलावा जैसे कि आप लोग कागज, ज, है ना, आवाज़ करते हैं ना हम लोग इसका, इसके नीचे बिंदी आती है, खाकी, है ना, इस तरह के शब्दों के नीचे इन बिंदु का प्रयोग करते हैं। इन बिंदु को क्या बोलते हैं, नुक्ता भी कहते हैं। क्या कहने कहते हैं हम इन्हें, नुक्ता बिंदु, ठीक है, नुक्ता भी कहते हैं, ठीक है। आगे समझ में। फिर आपका अर्धचंद्र, अर्धचंद्र, ठीक है, ये अर्धचंद्र क्या होता है, जैसे कि आप वो लगाते हो ना चंद्र बिंदी, ये वाला, है ना, केवल इसके ऊपर बिंदी नहीं आएगी, अर्धचंद्र लगता है। इन शब्दों का प्रयोग भी आप बहुत ज़्यादा करते हैं। ये शब्द जो होते हैं हिंदी से, आ, हिंदी में जो अंग्रेजी के जो शब्द होते हैं उनके ऊपर लिखते हैं, है ना, उस समय स्वरों के ऊपर इस जो अर्धचंद्र का हम प्रयोग करते हैं, जैसे कि डॉक्टर, बॉल, डॉग, जॉन, इस तरह के शब्दों के साथ हम इन सब इसका प्रयोग करते हैं अर्धचंद्र का, ठीक है। फिर अब आपका आता है व्यंजन, व्यंजन, ठीक है। व्यंजन क्या होते हैं आपके, है ना, वे वर्ण जिनके उच्चारण करते समय स्वरों की सहायता ली जाती है वे व्यंजन कहलाते हैं। इनका उच्चारण करते समय हवा मुख के अलग-अलग स्थानों को छूकर बाहर निकलती है। इसका स्वतंत्र रूप से उच्चारण उच्चारण हम नहीं कर सकते, है ना। आ, इनकी संख्या कितनी है वर्णमाला में, तैंतीस है, ठीक है। आगे समझ में। तो क्या होता है आपके वर्ण व्यंजन क्या होते हैं, वे वर्ण जिनका उच्चारण करते समय स्वरों की सहायता ली जाती है। आप कैसे ली जाती है मैं बताती हूँ आपको। जैसे आपका वन, क है, क है ना, तो क, क के साथ अ साउंड करा है, ख, ग, घ, अ आ रहा है ना लास्ट में, सुनाई दे रहा है आपको, क, ख, ग, च, छ, अ साउंड कर रहा है ना। यदि हम इसका तोड़ करें तो ये इस तरह से होगा, ठीक है। जब इसके नीचे ये हलंत होता है, ये क्या है आपका हलंत होता है, तो इसका मतलब ये होता है कि ये स्वर रहित है, इसमें अ साउंड नहीं करेगा। आगे समझ में। और ये आपका इसके नीचे कोई हलंत नहीं है, कोई डंडा नहीं है, तो ये स्वर सहित है, मतलब इसमें स्वर आपका आएगा क, है ना। तो इसमें इसमें से मैंने अ निकाल दिया है तो ये स्वर रहित हो गया, ठीक है। इसमें स, क में अ साउंड नहीं करेगा आपका। आगे समझ में। तो ये आपका ये हो गया व्यंजन में। तो व्यंजन की डेफिनेशन क्या होगी आपकी, मैं इनका उच्चारण करते समय, है ना, अब मैं इसको डेफिनेशन लिख देती हूँ इनकी। इनका उच्चारण करते समय, जब आप व्यंजनों का उच्चारण करते हैं, उच्चारण करते समय हवा जो है आपकी मुँह से जो निकलने वाली हवा आती है, हवा मुख के मुख के अलग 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 अलग, है ना, मुख के अलग अलग स्थानों को या भागों को, है ना, स्थानों को छूकर बाहर निकलती है, छूकर बाहर निकलती है, ठीक है। आपके जो मुँह के अंदर के भाग है उसमें कहीं ना कहीं वो हवा स्पर्श करके निकलती है और इनका स्वतंत्र रूप से उच्चारण नहीं किया जा सकता। और इनकी संख्या कितनी है हिंदी वर्णमाला में? तैंतीस है, ठीक है। आगे समझ में, है ना, तो ये आपके व्यंजन कहलाते हैं। अब आता है इसके इसके भी व्यंजनों के आपके भेद है, तीन भेद है इसमें आपके। पहला आएगा इसमें आपका स्पर्श व्यंजन, स्पर्श व्यंजन, ठीक है। स्पर्श व्यंजन में आपका क्या होता है, जिन वर्णों के उच्चारण में फेफड़ों से आने वाली जो वायु है आपके मुख में विभिन्न भागों से स्पर्श करते हुए बाहर निकलती है, हम इसको स्पर्श व्यंजन कहते हैं, है ना। तो इसका जब उच्चारण करते हैं, आपके उच्चारण के समय जो आपकी सांस वायु है, आपकी जिह्वा आप और मुख से अलग अलग भागों को स्पर्श करती हुई बाहर निकलती है, तो वो स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं, ठीक है। इनको आप अलग वर्गों में बांटा गया है इनको, ठीक है, जैसे आपका क वर्ग वाला, ठीक है। तो स्पर्श व्यंजन की डेफिनेशन लिखती हूँ मैं आपका, जिन वर्णों के उच्चारण में फेफड़ों फेफड़ों से से आने वाली वायु, आने वाली वायु मुख के विभिन्न विभिन्न भागों भागों को स्पर्श करती हुई करती हुई करती हुई मुख से बाहर आती है, मुख से बाहर आती है, ठीक है। तो हम इसको स्पर्श व्यंजन कहते हैं, है ना। इनको हम वर्गों में बांटा जैसे जैसे आपका क वर्ग वाला है आपका, मैं पूरा नहीं लिख रही हूँ, क वर्ग लिख रही हूँ केवल, क ख ग जितने भी आते हैं इस पर। क वर्ग वाला में इसमें आपका कंठ से होता है, है ना, कंठ से, कंठ मीन्स गला से, गले से, है ना? ठीक है, इनका उच्चारण गले से होता है। अब बोल के देखो उच्चारण करके, क, ख, ग, ख। तो गले में क्या होती है? खुजली सी महसूस होती है है ना? तो इससे पता चलता है कि ये कहाँ से आता है? कंठ से होता है इनका। फिर आपका होता है च वर्ग वाला, है ना? च वर्ग में क्या आता है आपका? तालु। तालु क्या होता है आपके? जो जीभ के ऊपर वाला भाग होता है है ना? ऊपर का जो भाग होता है आपका, उसको तालु कहते हैं हम लोग। तो तालु से कठोर तालु से जो ऊपर वाला टाइट कठोर तालु होता है, उससे स्पर्श करते हुए बाहर निकलती है। अब इसको उच्चारण करके देखो इनको, जैसे कि इसको लिख लेती हूँ, तालु, ठीक है? तो आपका च, छ, ज, छ, तो आपकी जीभ का तालु में ऊपर टच हो रही है, ठीक है? ये च वर्ग के बाद आपका ट वर्ग वाला, है ना? मूर्धन्य जो होता है मूर्धन्य में आपका क्या होता है, कठोर तालु के अगले भाग वाला, मतलब उसका पीछे वाला जो भाग होता है ना, तो पूरा गले में, गले से और या तालु से बीच वाला जो भाग होता है उसकी बात करते हैं हम लोग, है ना। ट, थ, ड, ढ, इस तरह के शब्दों का जब उच्चारण करोगे तब आपको इसको आपको समझ में आएगा इसका, ठीक है। फिर आपका आता है इसमें ट वर्ग के बाद त वर्ग। त वर्ग में आपका क्या आता है, दांत, है ना। जब आप त वर्ग को त, थ, द, ध, आपकी जीभ कहाँ टकराती है, आपके दांतों पे टकराती है, है ना। तो इसको त वर्ग में रखते हैं। फिर इसके बाद आता है प वर्ग वाला। प वर्ग में क्या आता है, आपके होंठ आते हैं, ठीक है, ओष्ठ। अब प वर्ग को करो, आपके दोनों होंठ आपस में टकराएंगे, प, फ, ब, भ, म, है ना। अब उच्चारण करोगे तब आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी, है ना। आ गया समझ में आपका। तो ये क्या था, उच्चारण के स्थान पर व्यंजनों का वर्गीकरण था आपका। तो हाँ, मैंने कहा था कि आपका जब हम इन व्यंजनों का उच्चारण करते हैं तो आपकी जो हवा है मुख्य अलग अलग भागों से टकराती है, है ना। उच्चारण के अंगों के आधार पर व्यंजनों का हमने इसमें वर्गीकरण करा है आपको, है ना। क वर्ग कंठ से, च वर्ग तालु से, ट वर्ग मूर्धन्य से, त दांत, प ओष्ठ से, ठीक है। तो ये आपका क्या था, आपके स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आते हैं ये, ठीक है। तो इसके अलावा आपके और भी होते हैं इसमें, है ना, लेकिन आप आपकी क्लास में केवल इतने ही दिए गए हैं, हम इतना ही पढ़ेंगे इनको। अब बाकी के जो आपके इसके जो भाग हैं वह नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे हम लोग। धन्यवाद।